Hey guys, mostly welcome to all of in this video. स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आखिरी अपडेट मैंने आपको बताया था कि patliputra University में spot admissions के लिए एक और लास्ट चांस मिला है, और ये लास्ट चांस कब से है तो आखिरी के नवंबर यानी कह सकते हैं 30 नवंबर और 1 दिसंबर को आपको 2 दिन का मौका मिला है spot admission के लिए। बात आज के इस वीडियो में करेंगे कि आखिर इस spot admission के process में किसको किसको मौका मिलेगा, क्या जो कैंडिडेट पहले से अप्लाई नहीं करके रखे हैं क्या उनको भी मौका मिलेगा या उनको मौका नहीं मिलेगा, और मौका मिलेगा तो मौका का कैसे यूज़ करना है, यानी क्या क्या कुछ आपका process रहने वाला है। पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देंगे। सो गाइज, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि प्रॉपर अपडेट आपको टू द टाइम मिल सके एंड प्रॉपर सारी चीज़ों को आप प्रॉपर तरीके से समझ सके। फिलहाल मैं patliputra University के पोर्टल पे हूँ। patliputra University के पोर्टल पे आकर के अगर मैं patliputra University के साइट पर विजिट करूँ तो ये जो आपका इंस्ट्रक्शन है या जो कह सकते हैं ये जो आपका नोटिस है, जिस नोटिस में spot admissions के रिगार्डिंग नोटिस है उसे अटैच कर दिया गया है और आप इसे क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं regarding Ug PG spot admission notice 2022 28/11/2022, यानी आज इस नोटिस को अटैच किया गया। क्या कुछ इस नोटिस में बताया गया, चलिए मैं आपको नोटिस पढ़ करके बताता हूँ। सो देख सकते हैं नोटिस हमारे पास खुल चुका है। नोटिस यहाँ है patliputra University पटना की तरफ से नोटिस है। नोटिस किसके रिगार्डिंग है, तो नोटिस में रिगार्डिंग बताया गया है यूजी के रेगुलर और वोकेशनल। रेगुलर करने का मतलब यूजी में यानी BA part one, BSc part one, BCom part one में एडमिशन होगा। वोकेशनल में बीबीए, बीसीए, बायोटेक्नोलॉजी जैसे सारे सारे कोर्सेज में आपका वोकेशनल कराया। साथ में 22-24 के पीजी के कोर्सेज यानी एमए, एमएससी, एमकॉम, साथ में आपका एमबीए, एमसीए, तमाम सारे कोर्सेज में भी spot admissions का मौका है। यानी कह सकते हैं ऑल ओवर हर एक कोर्स में एडमिशन लेने का ये एक आखिरी चांस है। अब चलिए समझते हैं चांस को कैसे यूज करना है, यानी चांस को आपको यूज कैसे करना है। तो नंबर फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट के जरिए से बताया गया। चलिए एक एक करके मैं आपको पॉइंट का मतलब समझाता हूँ। सबसे पहला पॉइंट देखिए बताया गया है डेट के बारे में कि सत्र जो आपका 22-24 है पीजी के लिए और 22-25 जो यूजी के लिए, अगर आप इसमें spot admission में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं यानी आप नामांकन लेना चाहते हैं तो 30/11/2022 को यानी 30 नवंबर को आपको क्या करना है, अपना offer letter को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके क्या करना है, spot admission की प्रक्रिया दिनांक 30/11/2022 से लेकर के 1/12/2022 तक आपके महाविद्यालयों में होगी। तो 1/12/2022 तक नामांकन यहाँ देखिए बताया जा रहा है कि जो आपका साइट पर है यानी पाटलिपुत्रा का साइट है, वहां आप जाकर के क्या कीजिएगा, अपना spot admission के लिए अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो 30 नवंबर को आप अपना क्या कीजिएगा, जो कैंडिडेट पहले से अप्लाई करके रखे हैं वो अपना क्या करेंगे, स्पोर्ट का offer letter download करेंगे। वो क्या करेंगे, स्पोर्ट का offer letter download करेंगे। डाउनलोड करके कॉलेज में ले जा करके 30 को ही जमा भी करना है। तो आपके लिए थोड़ी सी चैलेंज रहेगी क्योंकि सीट कम है, टाइम भी कम है, तो आपको थोड़ा सा फुर्तीला बनना है, यानी आपको थोड़ा सा फास्ट एंड फास्ट करना है। यानी कहने का मतलब कि आपको 30 नवंबर को ही आपका spot admission का offer letter download करना है और इसके बाद तुरंत आपको कॉलेज में ले जाकर के जमा भी करना है। अगर आप देर हो जाइएगा, ज़्यादा वहाँ पे offer letter जमा हो जाएगा तो फिर आपके एडमिशन के चांसेस बेहद ही कम हो जाएंगे। तो नंबर फर्स्ट पॉइंट वैसे कैंडिडेट के लिए जो अप्लाई करके रखे। नंबर सेकंड के जो पॉइंट बताया गया वो ऐसे कैंडिडेट के लिए जिनका एडमिशन किसी कारणवश रद्द हो गया, चाहे आपका गलती से कुछ फॉल्ट रह गया, मतलब अगर आपका एडमिशन किसी कारण पहले आप, आपका एडमिशन patliputra University में एडमिशन आपका हुआ था, फिर बाय the way किसी भी रीजन के कारण अगर आपका एडमिशन रद्द हो गया किसी भी फॉल्ट के कारण, जैसे आपका माता पिता के नाम में गलती, छात्र आप, आपके कैंडिडेट के नाम में गलती, डेट ऑफ बर्थ में गलती, जाति में गलती, या फिर आपका जो नंबर है नंबर में गलती, किसी भी गलती के कारण अगर आपका एडमिशन रद्द हुआ है तो आपको भी बताया जा रहा है कि आप 30 नवंबर को ही क्या कर लीजिएगा, करेक्शन कर लीजिएगा। करेक्शन करने के बाद आप भी अपना offer letter download कीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद कॉलेज में जाकर के एडमिशन ले लीजिएगा। ये आपके लिए भी बताया गया, ये नंबर सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट के बारे में बात करते हैं तो थर्ड पॉइंट देखिए बताया जा रहा है वैसे छात्र छात्राओं के लिए जो अभी तक अप्लाई नहीं किए थे, यानी जो रजिस्ट्रेशन करवाने से भी चूक गए हैं, जो अभी तक अप्लाई नहीं किए, यानी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है, तो आपके लिए भी मौका है कि 30 नवंबर को पोर्टल खुलेगा, तो आपको क्या करना है, पहले अप्लाई कर दीजिएगा। अप्लाई करने के बाद आप भी क्या कीजिएगा, offer letter को डाउनलोड कीजिएगा और डाउनलोड करके कॉलेज में ले जाकर के जमा कीजिएगा। ध्यान रखिएगा हर हालत में आपको offer letter download ही करना ही करना है, चाहे आप पहले से अप्लाई करके रखें, चाहे आपका किसी कारणवश एडमिशन रद्द हो गया तो भी आपको डाउनलोड करना है, और अगर आपने अप्लाई नहीं किया तो आपको अप्लाई करके डाउनलोड करना है। ये तीन पॉइंट समझ गए। चौथे पॉइंट के बारे में बता दें आपको डाउनलोड कैसे करना है, यानी अगर आप अप्लाई, अगर आप पहले से अप्लाई करके रखें तो आपको अपना login ID and user password के जरिए से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ब्लैंक offer letter को क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है। इसके साथ में जो आपने पीपीयू में अप्लाई किया एप्लीकेशन फॉर्म भी, यानी जो आप स्पोर्ट का जो offer letter है उसको डाउनलोड कीजिएगा, साथ में आप डाउनलोड कीजिएगा पीपीयू में आपने अप्लाई किया था यानी पीपीयू का एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, साथ में अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को ले जा करके कॉलेज के काउंटर पर ले जा करके क्या करना है, जमा करना है। जैसे ही आप जमा कीजिएगा 30 नवंबर को, जहां सीटें कम रहेगी उसका मेरिट लिस्ट आपको 30 नवंबर को ही कॉलेज के साइट पर आ जाएगा या कॉलेज के नोटिस बोर्ड पे आ जाएगा या फिर आपको मोबाइल के मैसेज के जरिए से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जैसे ही अगर आपका लिस्ट में नाम रहता है या फिर अगर आपके पास मोबाइल के एसएमएस के थ्रू मैसेज आता है कि your admission is confirm, तो समझ लीजिएगा कि आपका सिलेक्शन उस कॉलेज में हो गया है। कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बता दूं कि आप एक कैंडिडेट है, मतलब अगर आप, आपने जो offer letter निकाला है spot offer letter, वो आप कई सारे कॉलेज में ले जाकर के जमा कर सकते हैं, कई सारे सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप कह सकते हैं कि इसके लिए आपको छूट है, जितना भी कॉलेज में आपको जमा करना रहे जमा कीजिए, जितना जगह जमा करना रहे उतना जगह जमा कीजिए ताकि आपका चांसेस ज़्यादा हो। साथ में ध्यान रखिएगा, अगर आप मान लेते हैं कि चार पाँच, मान लेते हैं कि कोई कैंडिडेट है जो ले जा करके पाँच से छः कॉलेज में जमा करता है, तो उसका सिलेक्शन जहां भी होगा उसका मोबाइल के मैसेज के थ्रू आ जाएगा। और इस स्पोर्ट offer letter में एक स्पेशली कॉन्फिडेंशियल नंबर होता है, जिस कॉन्फिडेंशियल नंबर के जरिए से ही आपका सीट लॉक किया जाता है। तो मान लेते हैं आपने छः सात जगह कॉलेज यानी छः सात कॉलेज में जमा किया है, जो भी कॉलेज पहले आपका सिलेक्शन करेगा वहां पे आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा, बाकी जगह वो आपका कोड यूज नहीं होगा। तो कॉन्फिडेंशियल कोड कहीं एक जगह यूज होता है, कहीं एक कह सकते हैं कि वन टाइम यूज होता है। सेम एज आपका ओटीपी है यानी वन टाइम पासवर्ड है, कहीं एक ही जगह यूज होगा।
ध्यान रखिएगा, एक दिसंबर एडमिशन लेने का लास्ट डेट है, यानी अगर आप 30 नवंबर को जमा नहीं कीजिएगा तो कहिएगा कि आपका चांसेस बेहद ही कम होगा एडमिशन लेने का। तो आप हर हालत में 30 नवंबर को ले जाकर के कॉलेज में जमा कीजिएगा। जो अप्लाई नहीं किए हैं वो अप्लाई भी कीजिएगा 30 के साथ, यानी 30 नवंबर से अप्लाई कीजिएगा। जो अप्लाई कर चुके हैं वो offer letter को डाउनलोड कीजिएगा। जैसे ही फ्रेश कैंडिडेट अप्लाई करते हैं तुरंत उनका उनका भी offer letter download हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। हालांकि मैं आपके लिए लगातार अपडेट बता रहा हूं कि जो भी कैंडिडेट को एडमिशन लेना रहे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर अगर नंबर नंबर को फाइनल करने में प्रॉब्लम हो तो आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। डायरेक्टली आप कॉल कीजिएगा 9065179925 पे आप डायरेक्टली कॉल कीजिएगा, जहां से आपको एडमिशन से रिलेटेड किसी भी प्रकार के इशू को लेकर के आपको हेल्प किया जाएगा। साथ में अगर आपको किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना रहे तो आप डायरेक्टली कंफर्म करा भी सकते हैं। ये तो हो ये तो हो गई बात आपकी सपोर्ट के लिए। प्रोसेस के बारे में आपको फिर से बताता हूँ। आपको क्या करना है, offer letter को डाउनलोड करना है कॉलेज में। पहला स्टेप आपको offer letter को डाउनलोड करना है, दूसरा स्टेप ले जाकर के कॉलेज में जमा करना है, तीसरा स्टेप आपको पता करना है कि कॉलेज में आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ। ये कैसे आपको पता चलेगा, तो मोबाइल के एसएमएस के थ्रू, या फिर आपको पता चलेगा उस कॉलेज के नोटिस बोर्ड पर उसका मेरिट लिस्ट रहेगा, या मेरिट लिस्ट ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी आप मेरिट लिस्ट में नाम देख लीजिएगा। अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम रहता है तो आपको कब पता चल जाएगा, 30 नवंबर को ही शाम होते होते आपको पता चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो चौथा स्टेप में आपको क्या करना है, उस कॉलेज के साइट पर आकर के ऑनलाइन एडमिशन लेना है, पेमेंट जमा कर देना है। इसके बाद आपका एडमिशन क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। तो तीन से चार स्टेप में आपका पूरा एडमिशन का प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो आशा करते हैं ये जो पूरी एडमिशन की जो प्रोसेस है ये आप जरूर समझ गए होंगे एंड वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो को एंड करते हैं। Thanks a lot for watching this very important video.